संघर्ष है, संग्राम है, हर पथ विजय गुमनाम है, है वीरता सामर्थ्य है, किंचित ना जीवन व्यर्थ है। नमस्कार मित्रों, आप सभी का BHU पाठशाला के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं हूं आदित्य सिंह। आज हम BHU Entrance Exam 2020 के previous year questions based practice series में फिफ्थ पार्ट में 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और देखिए, मैंने पिछले वीडियो में आपसे तीन प्रश्न पूछा था, उनके जवाब मैं पहले देना चाहूँगा। देखिए, मेरा पहला प्रश्न था डाउरी प्रिवेंशन एक्ट यानी कि दहेज निवारण अधिनियम कब लागू किया गया था, यानी कब पारित किया गया था। वह कब पारित किया गया था? 1961 में, 1961 में। मेरा दूसरा प्रश्न था भूदान आंदोलन के प्रणेता कौन थे, यानी भूदान आंदोलन किसने चलाया था? तो भूदान आंदोलन जो है आचार्य विनोबा भावे ने चलाया था। मेरा तीसरा प्रश्न था आपसे, एड्रेनलिन हार्मोन किस ग्रंथि से सिक्रेट होता है, यानी किस ग्लैंड से सिक्रेट हो जाता है, वो है तो वो उसका आंसर हो जाएगा एड्रेनलिन यानी एड्रेनल ग्लैंड, ठीक है। उसको हम क्या कहते हैं, इमरजेंसी ग्लैंड भी कहते हैं। अब चलिए मैं, अ, आज भी तीन, आप, आपसे तीन प्रश्न पूछना चाहूँगा। मेरा पहला प्रश्न होगा मनसबदारी व्यवस्था, ठीक है, किसने शुरुआत की थी? मनसबदारी सिस्टम की शुरुआत यानी स्टार्ट किसने की थी? अब देखिए, मेरा दूसरा प्रश्न होगा यूनिवर्सल रिसेप्टर ब्लड ग्रुप कौन सा है, ठीक है। मेरा तीसरा प्रश्न होगा wild life institute of India वन्य जीव, अ, संस्थान भारत का कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो आप इन प्रश्नों का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। चलिए हम आज के अपने पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा पहला प्रश्न है वायलेंस अगेंस्ट वुमेन प्रिवेंशन, ठीक है, act was passed in the year, महिलाओं के विरुद्ध हिंसा निवारण अधिनियम कब पारित किया गया था, यानी किस वर्ष पारित किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 2005 में। हम अपने अगले प्रश्न, प्रश्न की ओर चलेंगे। और देखिए, ये जो, उम, महिलाओं के विरुद्ध, अ, हिंसा निवारण अधिनियम यह कब प्रभाव में कब आया था? तो यह 26 अक्टूबर 2006 को प्रभाव में आया था, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है clean India campaign was launched on, हमसे प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत कब की गई थी, ठीक है। यह कब की गई थी? 2 अक्टूबर 2014 को, ठीक है। और इसका लक्ष्य क्या था कि हम 2 अक्टूबर 2019 तक भारत में स्वच्छता को पूर्ण रूप से हासिल कर लें। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन को चलते हैं। Which one of the following is called the sugar bowl of the world. देखिए इसका आंसर आपको क्यूबा मिलेगा मोस्ट ऑफ द, uh, प्लेसेस पे, लेकिन देखिए एक, एक, uh, यह भी तथ्य है कि ब्राज़ील जो है अब चीनी के उत्पादन में बहुत आगे निकल चुका है, ठीक है। एक चीज़ और है कि और क्यूबा में जो चीनी का उत्पादन है वो थोड़ा बहुत घट चुका है, तो इसलिए अभी ये आंसर आपको क्यूबा भी मिलेगा। अगर आपको ब्राज़ील भी आंसर मिले तो उसमें बहुत ही अतिशयोक्ति की बात नहीं होगी, ठीक है। लेकिन अभी तक हम इसी, इसे ही मान के चल रहे हैं कि इसको sugar bowl of the world किसको मान के चल रहे हैं, हम क्यूबा को ही मान के चल रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है highest productivity per hectare of groundnut is found in the state of. मूंगफली का सबसे अधिक उत्पादन प्रति हेक्टेयर होता है, कहाँ होता है? हम, मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया भी है, वह कहाँ होता है? गुजरात में होता है, ठीक है, यानी कि गुजरात स्टेट में होता है। और देखिए एक चीज़ और है कि कर्नाटक में क्या होता है, कर्नाटक में सबसे अधिक लौह उत्पादन होता है, ठीक है। भारत में सबसे अधिक लोहा उत्पादन कहाँ होता है? कर्नाटका में। Largest iron producing state in India is Karnataka. हम अगले क्वेश्चन को चलते हैं। Which one of the following pairs is not correctly matched. अब हमसे प्रश्न यह कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन युग्म सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो यह कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो ये आपका है ये फ्लोरिकल्चर, ठीक है, ये जो है सही सुमेलित नहीं। बाकी सब जो है green revolution food grains, blue revolution fish, white revolution milk, यानी कि ये सब सही सुमेलित हैं, ठीक है। अब देखिए येलो रिवोल्यूशन किससे संबंधित है? ये ऑयल सीड से संबंधित है, ठीक है, जो मतलब तेल के जो बीज होते हैं यानी तिलहन से संबंधित है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं, इसको आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे, इन क्रांतियों से आपसे एक प्रश्न पूछा जाना बिल्कुल संभव है। अब हम अगले क्वेश्चन को चलते हैं। Deltaic plain in India is an extension of, हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि भारत में डेल्टा मैदान बढ़ा हुआ भाग है, यानी किसका बढ़ा हुआ भाग है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? खादर प्लेन। क्या हो जाएगा? खादर प्लेन, ठीक है। आपका क्या हो जाएगा? खादर प्लेन, खादर मैदान का, ठीक है। और देखिए अगर हम बात करें बांगर क्या होता है, यानी देखिए बांगर प्लेन क्या होता है, ये जो है एलुवियल सॉइल के खादर और बांगर दोनों एक पार्ट है, ठीक है। तो एलुवियल सॉइल में जो नया होता है उसको हम खादर बोलते हैं, और जो पुरानी पुरानी मिट्टी है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम? बांगर बोलते हैं, ठीक है। आप बिल्कुल याद रखेंगे। और तराई और भाबर के बारे में आप विस्तार से पढ़ेंगे, आप, आप, आपकी ये होमवर्क रहेगी, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The largest river basin of peninsular India is, हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी बेसिन है, ठीक है, तो वह कौन सी है? गोदावरी। कौन सी नदी है? गोदावरी। और गोदावरी को ही दक्षिण गंगा के रूप में भी जाना जाता है। और ये चारों नदियाँ गोदावरी, महानदी, कावेरी, कृष्णा, ये चारों नदियाँ दक्षिण भारत की प्रमुख नदियाँ हैं, ठीक है। और दक्षिण गंगा से संबंधित कुछ विवाद भी है तो आप उसको कन्फर्म कर लीजिएगा, लेकिन जहाँ तक मैं जानता हूँ गोदावरी को ही दक्षिण गंगा के रूप में जाना जाता है। एनसीईआरटी के आधार पर मैं बात कर रहा हूँ। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Period of retreating monsoon in India is, देखिए अब हमसे क्वेश्चन यह कह रहा है कि हमारा प्रश्न यह है हमसे कि भारत में निवर्तमानी मानसून की अवधि है, ठीक है, तो भारत में निवर्तमानी मानसून की अवधि है, तो ये इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? अक्टूबर टू मिड दिसंबर, ठीक है। कुछ जगहों पर थोड़ा बहुत इधर उधर मिलेगा, आप उसको मैनेज कर लेंगे, लेकिन मुख्यतः जो है यही अक्टूबर से लेके आपको मध्य दिसंबर तक मिलेगा, और कहीं कहीं आपको मिड सितंबर से लेके नवंबर तक भी मिलेगा, कि मध्य सितंबर से लेकर नवंबर तक भी मिलेगा आंसर, लेकिन ये करेक्ट आंसर आप इसको समझ के आप अपना आंसर करेंगे, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है the important port of Indus valley civilization was, Sindhu घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण बंदरगाह कौन था, ठीक है। तो आप सब जानते हैं, हम भी जानते हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लोथल, ठीक है। कौन सा था? लोथल। लोथल वर्तमान में कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। उसके बाद मोहनजोदड़ो की बात करें, मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे पड़ती है? तो ये पड़ता है ये इंडस यानी कि सिंधु नदी के किनारे। और आलमगीरपुर की बात करें तो यह वर्तमान में कहाँ है? यूपी के मेरठ जिले में है, ठीक है। और देखिए बनावली की बात करें, बनावली वर्तमान में कहाँ है? बनावली हरियाणा में। तो इन, इन स्थलों से आप संबंधित महत्वपूर्ण तत्व को जानेंगे, खोजेंगे और विस्तार से पढ़ेंगे, इनसे प्रश्न पूछा जाना बिल्कुल संभव है। अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। The first Gupta ruler who took the title of Maharaja Dhiraj was, अब हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि प्रथम गुप्त वंश के राजा जिसने महाराजा धीराज की पदवी ग्रहण की थी, तो वह कौन थे? चंद्रगुप्त थे, और चंद्रगुप्त प्रथम थे, ठीक है। इनका शासनकाल कब से कब तक था? तो 319 से लेकर 334 एडी तक, ठीक है, यानी कि three hundred nineteen to three hundred thirty four AD, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। एक चीज़ और, गुप्ता वंश की स्थापना किसने की थी, यानी गुप्त वंश का स्थापना किसने किया था, यानी गुप्ता डायनेस्टी का स्थापना किसने किया था? तो वह थे श्रीगुप्त थे, ठीक है। कौन था? श्रीगुप्त। और हम आगे चलते हैं।
देखिए हमारा अगला प्रश्न है, rules made for the Buddhist Sangha were written down in a book which was called as. हमसे प्रश्न यह कह रहा है कि बौद्ध संघ के लिए जो नियम लिखे गए थे उस पुस्तक को क्या कहा जाता है, ठीक है। तो उस पुस्तक को क्या कहा जाता है? विनय पिटक। क्या कहा जाता है? विनय पिटक, ठीक है। देखिए विनय पिटक जो है यह त्रिपिटक में से एक है, ठीक है, ये पहला पार्ट है, ठीक है। और दूसरा पार्ट क्या है? सुत्त पिटक। क्या है? सुत्त पिटक, ठीक है। और जो तीसरा पार्ट है वह अभिधर्म पिटक है, यानी त्रिपिटक आपको बिल्कुल क्लियर हो गया, आप इनको ध्यानपूर्वक देखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, Hyder Ali was the ruler of which state. हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि हैदर अली किस राज्य का राजा था, तो वह किस राज्य का राजा था? मैसूर राज्य का। मैसूर कहाँ पड़ता है वर्तमान में? यह कर्नाटका में पड़ता है। और इनके पुत्र कौन थे? टीपू सुल्तान, वह भी बहुत प्रसिद्ध हैं, उनको भी आप विस्तार से पढ़ेंगे। चलिए हम आगे चलते हैं। Who among the following wrote Anand Math, ठीक है। अब हमसे क्वेश्चन यह कह रहा है कि निम्नांकित में से किसने आनंद मठ लिखा है, तो आनंद मठ किसने लिखा है? हम सभी जानते हैं, ये लिखा है बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने, ठीक है। किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने। अब देखिए एक प्रश्न और आता है बंकिम चंद्र चटर्जी जी से, देखिए कि यह जो है आनंद मठ लिखे थे और आनंद मठ से ही वंदे मातरम लिया गया है, ठीक है। वंदे मातरम हमारा क्या है? हमारे भारत का राष्ट्रीय गीत है, ठीक है। तो आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। और इसे राष्ट्रीय गीत के रूप में कब अपनाया गया था? वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में कब अपनाया गया था? यह तो स्वदेशी आंदोलन के समय 1905 के आसपास में, ठीक है। चलिए अब हम आगे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, the Panchsheel was projected by Jawaharlal Nehru to promote alliance between which of the following countries. अब हमसे प्रश्न यह कह रहा है कि निम्न-, निम्नांकित किन देशों के बीच मैत्री प्रोन्नति हेतु जवाहरलाल नेहरू द्वारा पंचशील प्रक्षेपित किया गया था, ठीक है। देखिए इसका करेक्ट आंसर आप सभी जानते हैं, ये हो जाएगा इंडिया चाइना, ठीक है। यानी भारत और चीन के बीच, अ, जो संबंध है उसको मैत्रीपूर्ण बनाने के लिए, अ, नेहरू जी द्वारा पंचशील की एक, अ, अ, जो है कि, अ, कॉन्सेप्ट दिया गया था, एक समझौता किया गया था, ठीक है। और यह कब लागू किया गया था, यानी ये कब हुआ था पंचशील समझौता, तो ये कब हुआ था? 1954 में, ठीक है, 1954 में हुआ था, ठीक है। आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, Panchayati Raj system was first initiated, uh, in which state. हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई थी, तो यह कहाँ लागू हुई थी? आप सभी जानते हैं, यह हुई थी लागू राजस्थान में। किस राज्य में लागू हुई थी? राजस्थान में, ठीक है। और देखिए राजस्थान से संबंधित एक तथ्य है कि 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में नागौर जिले में यह जो है, प-, अ, पंचायती राज व्यवस्था का शुरुआत किया गया था। और इसका उद्घाटन किसने किया था? तो उस समय, अ, अ, हमारे प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने इसकी उद्घाटन किया था, ठीक है। अब देखिए उसी वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में ही यह आंध्र प्रदेश में भी पंचायती राज व्यवस्था को लागू कर दिया गया था, ठीक है। हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। पंचायती राज बहुत इंपॉर्टेंट है, बलवंत राय मेहता कमेटी, अशोक राय मेहता कमेटी, ये सब आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखेंगे।
चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं. Which one in the following is not among the four purushartha. अब हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि निम्नांकित में से कौन चार पुरुषार्थों में नहीं है, तो कौन सा नहीं है? नियोग जो है वो हमारा पुरुषार्थ नहीं है, ठीक है। ये देखिए धर्म है हमारा पु-, पुरुषार्थ, अर्थ, काम, ये सब हमारे पुरुषार्थ हैं। और हमारा चौथा पुरुषार्थ क्या है? मोक्ष, न कि नियोग, ठीक है। तो मोक्ष क्या हमारा चौथा पुरुषार्थ है? हमारा चौथा पुरुषा-, पुरुषार्थ है मोक्ष, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन को चलते हैं. The concept of satyagraha was coined by. Satyagraha की अवधारणा का सृजन किसने किया था? ठीक है, तो यह सत्याग्रह की अवधारणा का जो सृजन है वह किसने किया था? यह किए थे महात्मा गांधी जी। कौन किए थे? पूजनीय बापू, ठीक है। अब देखिए महात्मा गांधी जी से संबंधित आप तमाम तथ्य जानते हैं और आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक इनको पढ़ेंगे भी। और देखिए बाल गंगाधर तिलक से संबंधित मैं बता दूं कि बाल गंगाधर तिलक जो है, अ, एक, अ, केसरी नामक पत्रिका का संपादन करते थे, इसको आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखेंगे। गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में जान जाइए कि यह जो है महात्मा गी-, अ, गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे, ठीक है। और एक प्रश्न आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु कौन थे, ठीक है। आप इसको बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनेंगे। गोपाल कृष्ण गोखले के, अ, राजनीतिक गुरु कौन थे? Who was the political, uh, teacher कह सकते हैं, who was the political teacher of Gopal Krishna Gokhale. आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स में। देखिए और एक चीज़ बता दूं कि गोपाल कृष्ण गोखले जी ने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, Kisan day is celebrated on. हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि कृषक दिवस कब मनाया जाता है? तो कृषक दिवस जो है 23 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। यह क्यों मनाया जाता है? हमारे भारत के पांचवें, अ, प्रधानमंत्री थे चौधरी चरण सिंह का 23 दिसंबर को जन्म दिवस है, ठीक है। उस उपलक्ष्य में भारत में कृषक दिवस मनाया जाता है। वह किसानों के नेता थे, ठीक है। इस नाते भारत में कृषक दिवस 23 दिसंबर को मनाया जाता है। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, Jawaharlal Nehru wrote the discovery of India in. अब हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि, उम, जवाहरलाल नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया यानी भारत की खोज पुस्तक कहाँ लिखी थी? तो वह लिखे थे Ahmednagar fort jail, Ahmednagar fort, अ, जेल में वह लिखे थे। और यह किस समय की रचना है उनकी? 1942 के आसपास, जब वह भारत छोड़ो आंदोलन में जेल में निरुद्ध यानी जेल में बंद थे, ठीक है, उस समय की यह उनकी रचना है। चलिए हम आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन होगा हमसे आपसे, where is Diamond Harbour situated. अब हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि डायमंड हार्बर कहाँ स्थित है? तो यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है कोलकाता में। कहाँ पे, कहाँ पे स्थित है यह? कोलकाता में, ठीक है। यह कहाँ पे स्थित है? कोलकाता में, ठीक है। देखिए इसका करेक्ट आंसर जो है कोलकाता, ठीक है। और देखिए यह जो है एक टाइडल पोर्ट है, ठीक है, अब इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यह एक टाइडल पोर्ट है। कांडला गुजरात का वह भी टाइडल पोर्ट है। तो इन सब पोर्ट्स को जो टाइड, टाइडल पोर्ट्स हैं उनको आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे।
इनके, इनको, इनको, इनके प्रश्न के रूप में पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगले क्वेश्चन को चलते हैं। Which one in the following pair is not correctly matched, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो देखिए अब हम बात करते हैं राम मोहन रॉय सब सबद कौमुदी, ठीक है। उसके बाद है संवाद कौमुदी, विवेकानंद हैं क्या है प्रार्थना समाज, ये बिल्कुल गलत है। दयानंद सरस्वती आर्य समाज बिल्कुल सही है, उन्होंने 1875 में मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी और दयानंद सरस्वती ने कहा था वेदों की ओर लौटो, ठीक है, ये उन्हीं की कथन है। महात्मा गांधी जी ने ऑल इंडिया हरिजन सेवक संघ की भी स्थापना की थी, ये भी बिल्कुल सही। इसमें गलत क्या है, ठीक है, सही सुमेलित नहीं है, ये जो है विवेकानंद जी, ठीक है। विवेकानंद जी ने नहीं प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। प्रार्थना समाज की स्थापना की थी आत्माराम पांडुरंग ने अट्ठारह सौ सड़सठ में। कहाँ स्थापना की थी? मुंबई यानी बॉम्बे में की थी, ठीक है। अब देखिए विवेकानंद जी ने जो है रामकृष्ण मिशन की शुरुआत की थी अठारह सौ संतानवे में, ठीक है। और देखिए ये संवाद कौमुदी जो है यह राजा राम मोहन राय द्वारा एक साप्ताहिक पत्रिका थी और ये कहाँ से निकलती थी? कोलकाता से निकलती थी, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है, अब हम अगले क्वेश्चन को चलेंगे। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, who among the following was the first governor general of India. हमसे प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रथम भारतीय, यानी प्रथम भारत के गवर्नर जनरल थे, ठीक है। तो ये प्रथम एक तरीके से कह सकते हैं स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, ठीक है, यानी कि भारतीय स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, तो यह कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालचारी जी। कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालचारी जी, ठीक है। आप बिल्कुल इन्हें ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। और ये स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल भी यही थे, ठीक है। आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक इन्हें याद रखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन होगा आपसे, who among the following was the proponent of non cooperation movement in India. अब हमसे यह पूछ रहा है कि भारत में असहयोग आंदोलन के प्रणेता निम्नलिखित में से कौन थे, तो वह कौन थे? गांधी जी, ठीक है, कौन थे? गांधी जी। अब देखिए मालवीय जी जो है, मालवीय जी किसके स्थापना की थी? बीएचयू की स्थापना की थी, जिस विश्वविद्यालय की तैयारी आज हम कर रहे हैं। और देखिए, और उन्होंने ही ऑल इंडिया हिंदू महासभा की स्थापना भी 1915 में की थी, ठीक है। और एक चीज़ और देखिए, यहाँ जो सरदार पटेल को देखा, सरदार पटेल हमारे देश के क्या थे? प्रथम उप, उप प्रधानमंत्री भी थे और क्या थे? प्रथम गृह मंत्री भी थे, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, which one of the following dates has been denoted as world environment day. यानी हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि निम्न तिथियों में से कौन जो है विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो वह कौन मनाया जाता है? देखिए मैं आपको बता देता हूँ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 5 जून, ठीक है। क्या हो जाएगा? फिफ्थ जून, ठीक है। आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन होगा, the life span of human red corpuscles is, यानी हमसे आरबीसी मानव लोहिता, लोहि, लोहिताणु की जीवन, जीवनावधि पूछ रहा है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? 20 से 120 दिन होगा, लेकिन यहाँ ऑप्शन में हमको 120 दिन ही दिया है, तो इसको आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। वैसे होता क्या है, 20 से 120 दिन तक, ठीक है। आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे, ठीक है। और देखिए डब्ल्यू बी सी की, अ, अ, डब्ल्यू बी सी की, अ, जीवनावधि कब से कब तक होती है, नहीं life span of W B C, तो ये होती है 2 से 4 दिन। कितनी होती है? 2 से 4 दिन। और एक चीज़ और देखिए, आरबीसी को हम क्या बोलते हैं? एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं, और डब्ल्यूबीसी क्या बोलते हैं? ल्यूकोसाइट्स। तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। हम आगे चलते हैं।
देखिए हमारा अगला प्रश्न है kwashiorkor a disorder of children is due to. अब हम देखिए हम आपको हिंदी में बता देते हैं। क्वाशियोरकर नामक बच्चों को होने वाला रोग किसके फलस्वरूप होता है? प्रोटीन, आवश्यक अमीनो एसिड का अभाव, कार्बोहाइड्रेट का अभाव, आनुवांशिक समस्या, विटामिन का अभाव। तो इसके, इसका करेक्ट आंसर जानते हैं आप क्या होगा? देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा protein essential amino acid deficiency, A, option A is correct. ठीक है, आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। ठीक है, ये बच्चों की बीमारी है। और देखिए डिजीज से संबंधित आपसे प्रश्न जनरल साइंस में एक पूछा जाना बिल्कुल एकदम बिल्कुल वाजिब है और बिल्कुल लाजमी है कि ये प्रश्न आपसे एक पूछा जाए। एक प्रश्न आपसे डिजीज से संबंधित प्रश्न आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। और चलिए हम अगले क्वेश्चन को चलते हैं। ये सब प्रश्न हमारे जनरल साइंस से संबंधित है। हमारा अगला question, the amount of light entering the eye is determined by the size of. हमसे यह प्रश्न पूछ रहा है प्रश्न कि नेत्रों में प्रवेश करने वाला प्रकाश निम्नलिखित में से किसके आकार पर निर्भर करता है। ठीक है, तो वह किसके आकार पर निर्भर करता है हम सभी जानते हैं। इसको मैं करेक्ट आंसर बता देता हूँ आपसे, प्यूपिल। ठीक है, प्यूपिल के जो है साइज़ पे ये डिपेंड करता है कि हमारे नेत्र में प्रकाश जो है कितना वह मतलब कि जा रहा है। ठीक है, ये, ये इसके आकार पर निर्भर करता है। देखिए रेटिना के बारे में अगर मैं बता दूं, रेटिना के बारे में, तो रेटिना जो है ये हमारा लेंस से प्रकाश को रिसीव करता है। ठीक है, यानी कि प्राप्त करता है। ये it receives light from lens. ठीक है, और उसको क्या करता है, ये न्यूरल सिग्नल्स में कन्वर्ट करके और इसको हमारे मस्तिष्क के पास भेज देता है, यानी हमारे ब्रेन के पास भेज देता है। अब देखिए कॉर्निया की बात करें तो कॉर्निया क्या करती है, एक विंडो की काम करती है। ठीक है, ये क्या करती है, कंट्रोल करती है और फोकस करती है। जो लाइट हमारे, जो यानी प्रकाश हमारे आंखों में प्रवेश करता है उसको ये जो है कंट्रोल करती है और उसको फोकस करती है। क्या कौन करती है, कॉर्निया, और ये एक विंडो के रूप में काम करती है। ठीक है, हम अगले क्वेश्चन, हमारा अगला पॉइंट क्या है यहाँ पे, आयरिस। आयरिस के बारे में देखते हैं। आयरिस जो हमारा कलर्ड पार्ट ऑफ आई होता है, ये क्या होता है, आयरिस होता है। ठीक है, और ये क्या करता है, ये ये भी, ये भी रेगुलेट करता है, regulates amount of light entering into the eye. तो आप इसको ध्यानपूर्वक, ये सब चीज़ थोड़ी सी कंफ्यूज करेंगे, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर होगा। और मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को बिल्कुल ये समझ में आया होगा। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में संपर्क कर सकते हैं। और stay connected with us for more information. Thank you for giving your valuable time. और चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए BHU पाठशाला को। और कोई अगर भी सुझाव हो आपके पास तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।